प्रीपोजिशन की तीसरी वीडियो होगी और इससे पहले दो वीडियो मैंने होम और हाउस के कंसेप्ट बताया था। इस वीडियो में मैं आज टू का कंसेप्ट बताऊंगा कि टू का उपयोग मतलब कि सेंटेंस में कहाँ कहाँ होंगे और कहाँ कहाँ नहीं होंगे। तो कुछ कंसेप्ट है जो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए <clears throat> टू पे बताऊंगा और ये लव स्टोरी पे आधारित है, यानी कि थोड़ा कहानी टाइप का इसमें बताऊंगा जो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा और आसान समझ में आ जाएगा। और इसमें मैं क्वेश्चन भी आपको प्रैक्टिस करवाऊंगा। तो पहले इसको मैं ध्यान से पढ़ता हूँ, अभी पढ़िए। Generally is after these following verbs any person is mentioned we use preposition to. कह रहा है कि सामान्यतः ये जो वर्ब दिया हुआ है जनरली इस वर्ब के बाद अगर कोई पर्सन यूज होता है तो इस वर्ब के बाद हम लोग टू लगाते हैं। आपको नहीं समझ में आया फिर मैं रिपीट करता हूँ। कह रहा हूँ कि ये जो वर्ब आपको दिख रहा है say, suggest, pro, propo, propose, reply, explain, complain, talk, listen, write, pray, appeal, ठीक है, ये आपको वर्ब दिख रहे हैं। तो इस वर्ब के बाद जस्ट कोई पर्सन आएगा। पर्सन में मतलब कि स्त्री पुरुष दोनों यूज आता है। जैसे पर्सन में जैसे मान लीजिए कि गर्ल आ जाए, मतलब पर्सन को डिनोट करे वो वैसा वर्ड आ जाए तो इस वर्ब के बाद हम लोग टू का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, जैसे लिखा हुआ सी प्रपोज्ड मी, ठीक है। अब इसमें कौन सा प्रीपोजिशन आएगा, तो यहाँ पे टू आएगा, मैं पहले से ही लिख दिया हूँ, ठीक है। ये सी क्या सब्जेक्ट है, मतलब ये पूछे जाए नाउन या प्रोनाउन, तो ये प्रोनाउन है। और प्रोपोज या वर्ब है, लेकिन वर्ब का सेकेंड फॉर्म है, तो सी प्रपोज मी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे प्रपोज इसमें मिला है ना, बोले थे कि प्रपोज के बाद कोई पर्सन पर्सन मतलब कोई पर्सन आएगा, ठीक है। तो प्रपोज मी, देखिए प्रपोज के बाद मी आया है और मी किसी पर्सन को डिनोट कर रहा है, मी मतलब मुझे होता है, ठीक है। तो मी पर्सन को डिनोट कर रहा है, इसलिए प्रपोज के बाद हम लोग फिर पोजीशन टू का इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे? टू का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब बात आती है सर कि इस जो इतना सारे वर्ब हैं, से है, सजेस्ट है, प्रपोज है, रिप्लाई है, एक्सप्लेन है, कंप्लेन है, टॉक है, लिसन है, राइट है, प्रे है, अपील है, तो इसको कैसे याद किया जाए? तो इसको मैं एक कहानी आपको बताऊंगा तो याद हो जाएगा। मैं यहीं पे लिखूंगा, थोड़ा गाढ़ा कलर कर लेता हूँ, हरा।
हम्म चल रहा है, चल। चलिए मैं आपको एक घटना बताऊंगा, कहानी, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि दो दोस्त हैं, एक का नाम है ए है, एक का नाम है बी। कितने दोस्त हैं? दो दोस्त हैं, एक ए है एक बी है, ठीक है। तो ये दोनों दोस्त कॉलेज जाते हैं पढ़ने के लिए, तो कॉलेज जाते हैं तो ए और बी दोनों दोस्त हैं और दोनों दोस्त कॉलेज पढ़ने जाते हैं। तो कॉलेज में बी को आ, सी सी नाम की लड़की, मतलब ये दोनों बॉय हैं, ठीक है, तो सी लड़की पसंद आती है, ठीक है। तो ये जो बी है को सी लड़की पसंद आती है, ध्यान सुनते रहिएगा, बी को सी लड़की पसंद आती है तो बी क्या करता है, अपने ए के पास आता है दोस्त पास और कहता है, यानी कि से कहता है, से कहता है। तो ये दोस्त ये अपने बी दोस्त को सजेस्ट करता है, सजेस्ट करता है यानी कि बताता कि जाओ कुछ प्रपोज करो उनको। तो फिर बी जाकर सी को प्रपोज करता है और सी जो है लड़की है वो रिप्लाई करती है, क्यों रिप्लाई करती है, क्यों मुझे मुझसे प्रपोज कर रहे हो, रिप्लाई करती है। तो बी इसे एक्सप्लेन करता है, मैं कहता कि मैं तुम्हारे लिए करूँगा, तुम मुझे अच्छी लगती हो, आ, मैं इम्प्रेस हो चुका हूँ इस टाइप से, मतलब ये एक्स, बी एक्सप्लेन करता है तो सी नाराज़ हो जाती है। तो वो क्या करती है, कंप्लेन करती है, पुलिस स्टेशन जाकर कंप्लेन करती है और पुलिस ने वो बात करती है, बोलती है, तो पुलिस वाले उस बात को सुनती है, सुनते हैं, फिर बाद में रिपोर्ट लिखते हैं। जैसी रिपोर्ट लिखने के बाद बी को पता चलता है तो वो वो क्या करते हैं, फिर से इसके पास आकर प्रे करता है, प्रार्थना करता है, गिरता है, फिर भी ये नहीं मानती है और इसे बी को सज़ा दिलाने के लिए कोर्ट में अपील करती है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है, मैं दोहराऊंगा नहीं, आप पीछे देख कर देख लीजिएगा, ठीक है। मतलब आप जैसे भी याद करें, मैं यही सुझाव है तो ये बताया हूँ आपको, ठीक है। मतलब कि ये बी दोनों बॉय है, कॉलेज आता है तो सी उसको पसंद आता है, सी लड़की है, तो बी बी जो है अपने दोस्त को बोलता है, तो बी ए जो दोस्त अपने बी को सलाह देता है, तो ये सलाह लेके इसको प्रपोज करने जाता है, फिर ये रिप्लाई करता है क्यों, तो ये कहता, ये एक्सप्लेन करता है कि मैं तुमसे यूँ यूँ बहुत सारा एक्सप्लेन करता है, फिर ये नाराज़ हो जाती है तो कंप्लेन पुलिस स्टेशन जाकर करती है, वहाँ वो बोलती है, फिर वो पुलिस वाले सुनते हैं और फिर पुलिस वाले रिपोर्ट लिखते हैं। जैसे ही इसको पता चलता है बी को, तो वह सी के लिए प्रार्थना करने आती है, सी से कि मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गया। फिर भी सी नहीं मानती है और लास्ट में वो अपील कर देती है, सी इनको सजा दिलवा के रहूँगा। तो यही ट्रिक है जिससे आपको ये जितने सारे वर्ब आपको दिख रहे हैं, say, suggest, propose, reply, explain, complain, talk, listen, write, pray, appeal, मैं बार बार इसे पढ़ रहा हूँ ताकि आपको भी याद हो जाए, ठीक है। तो इस वर्ब के जस्ट बाद कोई पर्सन आएगा तो पर्स, तो पर्सन से पहले हम लोग टू लगा देंगे, टू प्रीपोजिशन लगा देंगे, ठीक है। इतना आप समझ गए। चलिए अब एग्जाम्पल मैं कराते जाता हूँ। फर्स्ट तो मैंने आपको करा दिया हूँ, मैंने इसका साइड में आंसर भी लिखा हुआ था, क्या हो गया, जैसे देखिए यहाँ पे, जैसे यहाँ नहीं, यहाँ पे आंसर भी मैं लिखा हुआ था, ठीक है। चलिए अब मैं आपको कराता हूँ। चलिए तो फर्स्ट है सी प्रपोज्ड मी, तो प्रपोज, तो देखिए इसमें आ रहा है, यहाँ आ रहा है ना प्रपोज, तो प्रपोज आ रहा है। इसके बाद देखिए पी लिखा हुआ है, मी लिखा हुआ है, मी, मी पर्सन को डिनोट करता है, इसलिए इस, इससे पहले प्रीपोजिशन टू का इस्तेमाल होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ लिखा है my friends, अब इतना लंबा है ना, A A B C D E, और ये आपको ये भी पूछा हुआ क्या, ये जो है आपको question S S C C G L दो हज़ार इक्कीस में पूछा हुआ है, ठीक है। चलिए अब पढ़ते हैं। My friend proposed मी, देखिए यहाँ प्रपोज्ड मी आ गया, यहीं से पकड़ में आ गया, ठीक है, बाकी आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है। My friends proposed me, friends हो गया मतलब ये प्लुरल है, आपको पता है ना कि, अ, एस लग जाता तो प्लुरल हो जाता है। जैसे मैं आपको बताऊं गर्ल, ए, एक लड़की की बात हो रहा है, लेकिन इसी में एस लगा देंगे तो एक से ज़्यादा लड़की की बात हो रहा है, ठीक है। चलिए तो my friend proposed मी, तो देखिए प्रपोज मैंने यहाँ बताया हूँ कि प्रपोज के बाद कोई पर्सन आता है तो उसके बाद हम लोग टू का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ प्रपोज है लेकिन प्रपोज बाद मी आया हुआ है, अब मी पर्सन को डिनोट करता है, इसलिए यहाँ पे टू लगना चाहिए, जो टू नहीं लगा है इसलिए ये यहाँ पे इसमें मिस्टेक है, ये वाला आंसर हमारा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन चलते हैं, फास्ट ही चलते हैं। Nandini complained my father, me इसमें तीन यहाँ भी खाली है, यहाँ भी खाली है, और कहाँ गया वायलेट ड्यू, और यहाँ भी खाली है, ये हाइफन है, ठीक है, हाइफन का साइन है, ठीक है। चलिए अब पढ़ते हैं। नंदिनी कंप्लेंट my father, अब कंप्लेंट देखिए इसमें आ रहा है क्या, ठीक है, देखिए कंप्लेन, यहाँ देखिए कंप्लेन आ रहा है, और कंप्लेन के बाद कोई पर्सन आएगा तो हम लोग इसके बाद टू लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए नंदनी कंप्लेन, कंप्लेन के बाद my father, अब my father person को डिनोट कर रहा है कि नहीं, मतलब कि किसी व्यक्ति का डिनोट कर रहा है, तो यहाँ पे हमको टू लग जाएगा, ठीक है। ये तो समझ गए, फास्टली बताया हूँ। कंप्लेन है तो कंप्लेन के बाद बोले थे कि इसके बाद कोई पर्सन आएगा तो हम लोग टू लगा देते हैं। तब कंप्लेन और my father आया हुआ है और my father person को डिनोट करता है, इसलिए यहाँ पे टू लग गया, ठीक है। अब आगे देखिए, अब यहाँ पे है अपना मन से देना होगा, father me my Nandini complain my father, Nandini complain to my father me. तो देखिए यहाँ मी आ गया, तो आपको दिमाग लगाना है। देखिए कंप्लेन जो है किसी के फेवर में किया जाता है कि किसी के खिलाफ किया जाता है, मतलब कि किसी के पक्ष में किया जाता है कि किसी के विरोध किया जाता है। तो आपके ये कंप्लेन है तो हमेशा विरोध में किया जाता है, यानी कि अगेंस्ट में, खिलाफ में। तो यहाँ पे अगेंस्ट लिखा जाएगा, ठीक है। अगेंस्ट का स्पेलिंग मैं लिख दिया हूँ, जगह कमी कारण यहाँ पे फिर मैं आपको लिख देता हूँ, वहाँ पे भर लीजिए, यहाँ पे A G I N S T, ठीक है, भर लिया। तो Nandini complain to my father against me that I never write a billet doux her. अब देखिए बिलेट ड्यूक्स हर दिया हुआ, तो कह रहा है कि देखिए यहाँ पे बिलेट ड्यूक्स का मतलब क्या है, चलिए देखिए आप यहाँ समझते होंगे लव लेटर का मतलब क्या होता है, तो आपको ये प्रेम पत्र होता है या प्यार का पत्र होता है। तो लव लेटर का ही दूसरा जो नाम बोलते हैं बिलेट ड्यूक्स, ठीक है, मतलब लव लेटर बोलिए चाहे बिलेट ड्यूक्स बोलिए, ठीक है, मतलब कि लव लेटर का ही दूसरा वर्ड जो है बिलेट ड्यूक्स है, ठीक है, सिनोनिम्स करते हैं ना उस टाइप से, तो बिलेट ड्यूक्स हो गया। तो यहाँ देखिए I never write a billet doux, ठीक है, तो यहाँ पे आपको हो जाएगा I never, मतलब मैं कभी नहीं आपको एक पत्र लिखूंगा। तो यहाँ ये क्या हो गया वर्ब, ठीक है, और यहाँ पे हर आ गया, तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे टू का इस्तेमाल कर देंगे। क्यों, तो देखिए ये क्यों बैक चल जा रहा है, हाँ यहाँ देखिए से सजेस्ट प्रपोज, मतलब यह लव लेटर देने की बात हो रही थी, वो प्रपोज एक तरह से किया जा रहा है, ठीक है। ये न तो इसे मिला सकते हैं, राइट लिखा हुआ है तो इसे भी आपको दिमाग में आ सकता है, इसलिए यहाँ पे बिलेट बॉक्स मतलब कह रहा है कि मैं कभी भी, चलिए अब बताता हूँ, देखिए मैं कभी भी राइट, ठीक है, और राइट यहाँ वर्ब हो गया, तो राइट के बाद देखिए कोई पर्सन डिनोट कर रहा है, डिनोट कर रहा है कि नहीं। I never write a billet box, यहाँ पे मान लीजिए बिलेट डॉग से वो लव लेटर भी लिख सकते हैं, तो I never write a love letter her, तो राइट आ गया और ये पर्सन आ गया, तो मतलब कि ये ये भी वर्ब है, वही वाला टिक वाला बता है, तो इस वर्ब के बाद भी आपको क्या आना चाहिए, पर्सन आएगा तो हम लोग टू लगा देंगे, ठीक है। तो इसका आंसर भी हो जाएगा आपको आ गया Nandini complain to my father against, या अगेंस्ट, अगेंस्ट टू, मतलब टू अगेंस्ट टू, इसका आंसर हो जाएगा तीसरा का। चौथा बताते हैं आपको। क्वेश्चन ऐसे बहुत सारा था, लेकिन मैं आपको आ, चार ही पाँच ही बता रहा हूँ। सी प्रपोज्ड there, आपके सर प्रपोज आ गया, अब बताते हैं ट्रिक में प्रपोज दिया हुआ था, से प्रपोज में कोई पर्सन आएगा तो हम लोग टू लगा देंगे, लेकिन यहाँ पर देखिए देयर लिखा हुआ है, देयर कोई पर्सन को डिनोट नहीं कर रहा है, ठीक है, देयर कोई पर्सन को डिनोट नहीं कर रहा, देयर का मतलब होता है वहाँ, ठीक है, यानी कि ये तो प्लेस, प्लेस को डिनोट कर, जगह को दर्शा रहा है। तो यहाँ पे हम लोग टू का इस्तेमाल ना करके गोइंग का इस्तेमाल करेंगे, मतलब टू गो का इस्तेमाल ना करके यहाँ पे गोइंग का इस्तेमाल करेंगे। सी प्रपोज गोइंग there, ठीक है, सी प्रपोज गोइंग there. चलिए अब आप पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, दिख रहा होगा आपको, लिखा है अजय चौधरी, अजय चौधरी तो नाम हो गया, मानी सब्जेक्ट है। अपील द जज his release jail, देखिए अपील आ गया, फिर यहाँ से मिलाइए, आपको नहीं याद होगा तो मैं आपको दिखा दूँ। अपील लिखा हुआ है ना, अपील ट्रिक में है कि, और अपील के बाद देखिए कोई वर्ब, अपील के बाद कोई पर्सन आएगा तो हम लोग क्या टू लगा देंगे। तो देखिए अपील के बाद कोई पर्सन आया है क्या, देखिए अपील जज, अब देखिए जज है तो पर्सन को डिनोट करता है, जिससे टीचर हो गया, डॉक्टर हो गया, तो ऐसा पर्सन को डिनोट करता है, उसे जज भी है तो ये पर्सन को डिनोट कर रहा है, तो इसलिए अपील के बाद यहाँ पर टू लग जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया आपको। लेकिन देखिए Ajay Chaudhary appeal to the जज his release, अब देखिए रिलीज यानी कि अजय चौधरी जज से अपील कर रहा है, ठीक है, विनती कर रहा है, अपील कर रहा है, तो अपील कर रहा है क्या चीज़ के लिए, रिलीज के लिए। तो क्या चीज़ के लिए, रिलीज के लिए, तो के लिए का फोर होता है, यानी कि यहाँ पे फोर आ जाएगा, ठीक है, फोर का मतलब के लिए होता है, तो रिलीज के लिए कहाँ से, तो जेल से, तो फ्रोम हो जाएगा, ठीक है, ये समझ में आ गया। अजय चौधरी अपील कर रहा है किसी जज से, तो अपील से, और अपील जो है, अपील के बाद पर्सन है इसलिए टू लग गया, ठीक है। और ये जज से अपील किसके लिए कर रहा है, तो रिलीज के लिए, यानी कि छूटने के लिए, जेल से छूटने के लिए कर रहा है, ठीक है। और सेक से फ्रोम होता है, इसका आंसर हो जाएगा to for from, to for from, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने आपको ये टू का कुछ कंसेप्ट बताया हूँ, आगे में भी बताते रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। धन्यवाद।